नमस्कार दोस्तों, मैं हूं रवि और आप देख रहे हैं रविकांत यादव यूट्यूब चैनल। हम लोग इस वीडियो में बात करेंगे कि PPF जब मैच्योर हो जाता है तो उसके बाद हमारे पास कौन-कौन से ऑप्शन होते हैं। देखिए, PPF mature आपका कब होता है? पंद्रह सालों के बाद, ठीक है। इसका मैच्योरिटी पीरियड जो होता है वो फिफ्टीन इयर्स का होता है और इसमें जो भी आप लोगों का कंट्रीब्यूशन होता है वो टैक्स फ्री होता है, ठीक है। यानी कि आप लोग इसमें एटीसी के अंतर्गत सेक्शन एटीसी, ये इनकम टैक्स की एक धारा है जिसमें आप लोग इसके कंट्रीब्यूशन को, इसमें मिल रहे इंटरेस्ट को और इसका जो भी मैच्योरिटी अमाउंट है उसके लिए पूरी तरीके से आप लोग रिबेट ले सकते हैं। तो ये पूरी तरीके से टैक्स फ्री investment है। तो दोस्तों यहाँ पे मैच्योरिटी के बाद आप लोगों के सामने तीन ऑप्शन आते हैं। इन तीनों ऑप्शन को लेने से पहले आप लोगों को फॉर्म फिल करके बैंक को या फिर आपके पोस्ट ऑफिस को, जहां पर भी आपने Public Provident Fund खुलवा रखा है, बताना होता है। तो चलिए देखते हैं कौन-कौन से ऑप्शन आते हैं, क्या इसके फीचर्स होते हैं, टैक्स बेनिफिट आगे क्या मिलते हैं और किस तरह के मैच्योरिटी अमाउंट्स आप लोगों के क्रिएट होते हैं। तो वीडियो अच्छी लगेगी तो लाइक जरूर कीजिएगा, दूसरों के साथ शेयर करके उनको जरूर बताइएगा Public Provident Fund की मैच्योरिटी के बाद हमें कौन-कौन से ऑप्शन मिलते हैं और हमारे लिए कौन सा बेस्ट हो सकता है, वो भी मैं क्लियर करने की कोशिश करूंगा इस वीडियो में। तो दोस्तों सबसे पहला ऑप्शन मिलता है कि आप लोगों का जो मैच्योरिटी अमाउंट है उसे आप लोग पूरा विड्रॉ कर लें, ठीक है। आप लोग पूरा अमाउंट विड्रॉ कर लें और अपने PPF को क्लोज कर दें। ये आप लोगों को पहला ऑप्शन मिलता है। इसमें आप लोगों को फॉर्म भर करके पोस्ट ऑफिस या फिर बैंक को बताना पड़ता है कि हाँ, हम PPF से अब अपना पैसा निकालना चाहते हैं। तो उस समय आप लोगों की पूरी कैलकुलेशन करके जब भी आप लोगों का मैच्योरिटी होगा आप लोगों को बुला करके या तो चेक इशू कर दीजिए या फिर आप लोगों के अकाउंट में वो पैसा आपको मिल जाएगा जो भी मैच्योरिटी के साथ बनता है। और जो भी अमाउंट वो मिलेगा वो बिल्कुल से टैक्स फ्री होगा, वो ना आप लोगों के सालाना इनकम में जुड़ेगा ना कहीं भी, वो आप लोग पूरी तरीके से क्लेम कर सकते हैं उस साल में, ठीक है। आप लोगों का इंटरेस्ट वगैरह कोई भी सालाना में नहीं जुड़ेगा, ना ही किसी तरह का टीडीएस कटेगा। दूसरा ऑप्शन आप लोगों को मिलता है कि आप लोग जो भी पैसा है मैच्योरिटी पर, ठीक है, जैसे कि मान लीजिए कि मैच्योरिटी पर आप लोगों का 42 लाख रुपीस बना। अब आप लोग चाहते हैं कि हमें अभी 42 लाख रुपीस की जरूरत नहीं है, हमारे पास इनफ पैसा है, हमें अभी इसको बंद करने की जरूरत नहीं है, तो आप लोग इसको पांच सालों के लिए आगे बढ़ा सकते हैं। और ये जो पांच साल है दोस्तों, इसमें कोई भी लिमिट नहीं है, आप लोग जितना मर्जी उतना पांच साल इसको बढ़ा सकते हैं। क्योंकि कई लोगों के क्वेश्चन आते हैं, क्या सर ये कुछ लिमिटेशन के साथ आता है कि पांच साल केवल एक बार, दो बार, तीन बार बढ़ा सकते हैं? नहीं, आप लोग जितना चाहें उतना बढ़ा सकते हैं पाँच पाँच साल करके, ठीक है। लेकिन जब भी आप लोग मैच्योरिटी के बाद इसको बढ़ाएंगे तो पांच साल ही केवल बढ़ा सकते हैं, पंद्रह साल नहीं, ठीक है। इस बात को ध्यान रखिएगा, पाँच पाँच साल के बल्क में आप लोग इसको बढ़ा सकते हैं। तो अभी जो मैच्योरिटी के साथ है, इसके साथ आप लोग अपना कंट्रीब्यूशन कंटिन्यू रखना चाहते हैं और अपना टैक्स बेनिफिट भी ले सकते हैं, क्योंकि Public Provident Fund में दोस्तों काफी अच्छा इंटरेस्ट मिलता है as compare to bank deposit या फिर अदर फिक्स सिक्योरिटीज के। अभी फिलहाल मैं दिसंबर में वीडियो बना रहा हूं तो 7.1% का अभी इंटरेस्ट आप लोगों को मिल रहा है।
ठीक है, जो कि बैंकों से काफ़ी बेहतर है अगर आप लोग कंपेयर करते हो एक्सिस से या फिर कंपेयर करते हो एसबीआई से, एचडीएफसी से, जो साढ़े पाँच छः परसेंट की ब्याज दरें आप लोगों को ऑफर कर रहे हैं, ठीक है। तो ये है दोस्तों Public Provident Fund में दूसरा ऑप्शन। और इसमें आप लोगों का जो कंट्रीब्यूशन होगा महीने का मैक्सिमम साढ़े बारह हजार रुपए और सालाना डेढ़ लाख रुपए, इसको आप लोग इसमें कंटिन्यू कर सकते हो, ठीक है, और अपना टैक्स बेनिफिट भी ले सकते हो। ये दूसरा ऑप्शन होता है और इसमें जो भी आप कंट्रीब्यूशन करोगे वो आप लोगों का टैक्स फ्री होगा। ये तो दूसरा ऑप्शन आप लोगों को मिलता है। अब तीसरा ऑप्शन जो आप लोगों को मिलता है वो ये है कि आप लोग अब कंट्रीब्यूशन तो नहीं करना चाहते, लेकिन जो आप लोगों का मैच्योरिटी अमाउंट बना है, मान लीजिए यहाँ से हम लोग फिर 42 लाख वाला लेकर के चलते हैं, तो यहाँ पे जो 42 लाख रुपीस का मैच्योरिटी बना है इसमें आप लोग कंट्रीब्यूशन कुछ नहीं करना चाहते हैं, ठीक है, लेकिन आप लोग अपने Public Provident Fund से पैसा भी अभी नहीं निकालना चाहते हैं, तो आप लोग ऐसा कर सकते हैं, ठीक है। आप लोग 42 लाख रुपीस को आने वाले पांच साल के लिए Public Provident Fund में जमा करवा सकते हैं, ठीक है, यानी कि उसे एक्सटेंड करवा सकते हैं और वो आप लोगों को इंटरेस्ट कमा करके देता रहेगा, यानी कि आप लोगों का पैसा वो कंपाउंड होता रहेगा। अगर आप इन तीनों में से किसी भी तरह के एक्शन नहीं लेते हैं, यानी कि आप लोग पोस्ट ऑफिस को ना बंद करने की जानकारी देते हैं, ना ही आप लोग उसको आगे कंटिन्यू करने की जानकारी देते हैं, ना ही आप लोग ये कहते हैं कि हम अपना और कंट्रीब्यूशन इसमें करना चाहते हैं, तो आप लोगों का अकाउंट दोस्तों एक साल तक कमा करके देगा आप लोगों को पैसा। फिर एक साल के बाद उससे आप लोगों को किसी भी तरह की इंटरेस्ट अर्निंग नहीं होगी, इस बात का ध्यान रखिएगा, ठीक है। लेकिन अगर आप लोग पोस्ट ऑफिस को बता देते हैं तो आप लोगों का जो पैसा है वो आगे भी चल करके कमाई करता रहेगा, अगर आप लोग उसमें कंट्रीब्यूशन नहीं भी करते हैं तो। एक बार जो भी आप लोगों का डिसीजन होगा वो ब्रांच में जाकर के विजिट करके बताना होगा पोस्ट ऑफिस को। तो I hope आप लोगों के सारे क्वेश्चन क्लियर हो गए, क्योंकि बहुत सारे क्वेश्चन आ रहे थे, क्योंकि लोग टैक्स सेव करना चाहते हैं दिसंबर का ये जो लास्ट डेट बचा हुआ है आईटीआर के लिए, तो कई लोग पूछना चाह रहे थे कि सर हमारे लिए क्या-क्या चीजें हैं Public Provident Fund में मैच्योरिटी के बाद कंट्रीब्यूशन में। तो ये है मैच्योरिटी के बाद कोई भी क्वेश्चन आ रहा हो तो नीचे कमेंट बॉक्स करके पूछ लीजिएगा। अगर आप लोगों को ये वीडियो हेल्पफुल लगती है दूसरों के लिए तो उनके साथ भी जरूर शेयर कीजिए, और चैनल पे अगर आप लोग नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को क्लिक करेंगे तो आप लोगों तक इसी तरह की वीडियोस की नोटिफिकेशन आती रहेंगी, और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक जरूर कीजिएगा। हम लोग नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं इसी तरह की और वीडियोस के साथ, तब तक के लिए आप लोगों का दिन शुभ हो। जय हिंद।